एवरीवन, आज मैं आपको क्लास इलेवन chapter1 जीव जगत thelivingworld के बारे में बताने जा रही हूँ। पार्ट फोर्थ लेके आई हूँ आज। चलिए स्टार्ट करते हैं। कल मैंने आपको जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म के बारे में बताया था। आज मैं आप उसके आगे कोशिका संरचना सेल स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करते हैं। कोशिका जीवों के शरीर की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। इसको हम बोलते हैं cell is the structural and functional unit of life. हमारी ज़िंदगी क्या है, एक क्रियात्मक इकाई है। आप सेल को अगर आप देखोगे तो आपको ये कुछ इस तरह से सेल्स दिखाई देंगे। जब आप अपनी बॉडी का एक स्किन पार्ट अगर आप कट करोगे तो आपको सेल्स कुछ इस तरह से दिखाई देंगे। जब आप उसको देखोगे माइक्रोस्कोप से तो आपको कुछ इस तरह शेप में सेल्स प्रेजेंट आएंगे। और ये सेल्स सभी में प्रेजेंट होते हैं, बस लिविंग थिंग्स में सेल्स क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। नॉन लिविंग में सेल्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। अब आगे देखिए, cell is the structural and functional unit of life. कोशिका कितने प्रकार की होती है, सेल कितने प्रकार के होते हैं, ये देखिए। सेल दो प्रकार के होते हैं, इसको हम प्रोकैरियोटिक बोलते हैं, यूकैरियोटिक बोलते हैं। प्रोकैरियोटिक क्या कौन कैसे होते हैं, इसमें क्या होता है प्रोकैरियोटिक में, प्रो मीन्स प्राचीन, कैरियोटिक मीन्स न्यूक्लियस, केंद्रक। मतलब जो प्राचीन बहुत पुराने, जो आपके बीते समय में बहुत पुराने सेल्स थे, वो इस उतना पुराना ये प्रोकैरियोटिक सेल्स है। मतलब इसमें चीज़ें भी जो प्रेजेंट होंगी वो भी कैसी होंगी, पुराने टाइप के होंगे। जैसे आपके कुछ, अ, अ, घर में दादी बाबा की कुछ पुरानी चीज़ें होती हैं, वो लोग बताते हैं कि इस तरह की चीज़ें होती हैं, तो कैसे थे वो बहुत पुरानी है, मतलब सेवरल टाइम्स हो गए उनको एगो, तो बहुत पुरानी चीज़ें होती हैं, तो उनका जो स्ट्रक्चर भी होता है वो भी कैसा होता है, चेंज होता है। और अब की चीज़ों का स्ट्रक्चर कैसा होता है, चेंज होता है। तो कुछ इसी तरह से ये प्रोकैरियोटिक मतलब प्राचीन केंद्रक। प्रोकैरियोटिक क्या होता है, जीवाणु और माइक्रोप्लाज्मा से मिलकर बना होता है। जितने भी प्रोकैरियोटिक होंगे उसमें जीवाणु और माइक्रोप्लाज्मा से बने होंगे। यूकैरियोटिक होता है पादप और जंतु कवक। यूकैरियोटिक होगा वो प्लांट और एनिमल जितने भी कवक है वो उसमें प्रेजेंट होता है। अब देखिए यू प्रोकैरियोटिक क्या है, प्रोकैरियोटिक प्लाज्मा प्रेजेंट होता है, मीसोसोम होता है, कुछ प्रोकैरियोट्स में टेल होती है, कुछ में नहीं होती है। जैसे प्रोकैरियोटिक होता है, इसमें क्या है, डीएनए, एक सिंपल धागानुमा डीएनए होता है और एक डीएनए प्लाज्मिड के रूप में प्रेजेंट होता है। मीसोसोम क्या करता है, एक रेस्पिरेशन का वर्क करता है मीसोसोम। अब प्रो, ये तो इतना समझ में आ गया आपको, ठीक है, ये कितना सिंपल है, इसमें कुछ ही प्रेजेंट नहीं है प्रोकैरियोटिक में। अब आगे देखिए यूकैरियोटिक्स।
यूकैरियोटिक आधुनिक कोशिका कहते हैं, ये नवीन प्रकार की कोशिका कहते हैं। इसमें बीच में एक बड़ा केंद्रक प्रेजेंट होता है, केंद्रक के अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है गुणसूत्र के रूप में। फिर इसमें माइटोकॉन्ड्रिया होता है। अगर पादप कोशिका है तो क्लोरोप्लास्ट होता है प्रेजेंट यूकैरियोटिक में। अगर देखिए इसमें क्या है, अभी यूकैरियोटिक वाला डायग्राम देखिए, इसमें क्या है, सब चीज़ें प्रेजेंट है, माइटोकॉन्ड्रिया भी है, क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है, गोल्गी बॉडी भी प्रेजेंट है इसमें, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसको अंतःप्राजलिका बोलते हैं, और आपका क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है, न्यूक्लियस के अंदर क्या है, क्रोमोसोम्स प्रेजेंट है। अब ये क्या है, इसमें क्या होता है, इसमें क्या है, ये चीज़ें प्रेजेंट है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, शोषण का काम कर रहा है। अब प्रोकैरियोटिक में शोषण का काम कौन कर रहा था, मीसोसोम कर रहा था। अब इस यूकैरियोटिक में शोषण का काम कौन कर रहा है, माइटोकॉन्ड्रिया कर रहा है। अब देखिए एक कोशिकीय जीव कौन से होते हैं, एक कोशिकीय जीव अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना होते हैं, जो एक, एक कोशिकीय मतलब खुद से ही काम करते हैं अकेले। तो आप अगर आपको एक कोशिकीय जीव देखने हैं तो आप कुछ इस तरह देख सकते हो। आप एक या कुछ भी एक छोटा बॉक्स ले लो और जार टाइप का, उसमें पानी भर के रख दो, कुछ टाइम के लिए उसे स्टोर कर दो और फिर उसको उसका सैंपल लेके आप स्लाइड के थ्रू आप जब माइक्रोस्कोप में आप उसको देखोगे तो आपको अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना आपको सब प्रेजेंट दिखेंगे उसमें। बहुकोशिकीय जीव कौन से होते हैं, ऐसे जीव इनका शरीर बहुत सारी कोशिका से मिलकर बना होता है। जैसे हम लोग हैं, हम लोग क्या हैं, बहुत सारी कोशिका से हमारा बॉडी बनी हुई है, सेल्स से मिलकर बनी हुई है। एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं, सब क्या है, कोशिका से मिलकर बने हुए हैं। ठीक है, अब आगे देखिए, गति, मूवमेंट। गति का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। गति जीवधारियों का मुख्य लक्षण है। कोशिका के अंदर द्रव्य का प्रभाव कोशिका के अंदर भी मूवमेंट होता रहता है, अथवा संपूर्ण पौधा जैसे क्लेमिडोमोनास। अब गति मूवमेंट का मतलब है कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। जैसे हम हैं, हम लोग भी मूवमेंट करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते हैं। अगर हम लोग गति नहीं चलेंगे तो हम लोग को अपना फूड कैसे बनाएंगे। एनिमल्स हैं, अगर वो लोग एक स्थान दूसरे स्थान पर नहीं जाएंगे तो अपना फूड वो कैसे परचेस करेंगे, कैसे वो अपने जीवन यापन करेंगे, कैसे वो अपने आप को एटमॉस्फेयर में ढालेंगे अपने आप को। पौधे के स्वतंत्र भाग युग्मक या चल बीजाणु का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना गमन कहलाता है। अब पौधे का स्वतंत्र भाग जो होता है युग्मक या चल बीजाणु का एक स्थान दूसरे स्थान पर जाना गमन कहलाता है। क्यों कहलाता है? जैसे आपका प्लांट है, अब प्लांट में क्या फ्लावर्स होते हैं, उनकी उनमें क्या होते हैं, परागकण परागकण होते हैं। तो वो क्या करते हैं, परागकण कैसे पहुँचते हैं? परागकण तभी पहुँचते हैं जब पेड़ या तो किसी ने हिलाया हो या तो किसी ने हवा के ज़रिए वो पेड़ बहुत तेज़ हिला है, तो उसके हिलने से क्या होता है, जो पॉलन ग्रेन उस फ्लावर पे प्रेजेंट होते हैं वो हवा के ज़रिए दूसरे प्लांट्स पे एब्जॉर्ब हो जाते हैं जाके। तो एब्जॉर्ब होने से क्या होता है, वो वो अपनी वहाँ से क्या गति करी उन्होंने, गति करी उन्होंने वहाँ से क्या करा, मूवमेंट करा, एक स्थान से दूसरे स्थान पर वो पहुँच गए पौधे के ज़रिए, और उसके द्वारा ही वो अपना क्या करते हैं, रिप्रोडक्शन करते हैं। जंतु भोजन अथवा वातावरण की अनुकूल स्थिति में जाने के लिए हम इसको गमन कहते हैं। अब जंतु जंतु क्या करते हैं, वो भी अपना भोजन के लिए, अगर एनिमल्स अगर नहीं गति करेंगे तो उनको कैसे फूड प्रोवाइड होगा, उनको फूड प्रोवाइड नहीं होगा। वो भी क्या करेंगे, एटमॉस्फेयर के थ्रू, इन्वायरमेंट के थ्रू अपना भोजन ग्रहण करने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते ही हैं। ऐसे ही आपके सेल्स होते हैं, अगर सेल्स होते हैं वर्क करते हैं तो सेल्स कंटिन्यू अपनी जगह पे नहीं रहते हैं, वो उनकी जगह भी क्या प्रोसेस चलता रहता है। वो एक सेल क्या होता है, यहाँ से उन्होंने यहाँ से चले और फिर दूसरी जगह आ गए, तो सेल भी क्या है अपना कॉन्टीन्यूसली वर्क कर रहे हैं। जैसे आपके बॉडी के अंदर सेल्स जो काम कर रहे हैं वो भी क्या कर रहे हैं, एक स्थान दूसरे स्थान का गमन या मूवमेंट करते रहते हैं। आप आगे देखिए, देखिए नाइन्थ है श्वसन, रेस्पिरेशन। ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इनको ध्यान से देखिए।